नमस्ते, जय सिया राम। शब्द ब्रह्म और भाव ब्रह्म की उपासना के दूसरे पर्व का सातवां पुष्प मैं आपके चरण में और आपके माध्यम से अयोध्या धाम के चरण में अर्पित करता हूँ। मित्रों, कल हमने बात की थी कि ताला टूटा और ताला टूटने के बाद में मीरत, मीरत में हुई, मेरठ में हुई दंगल की हमने चर्चा की थी। केवल वही फसाद नहीं हुए, वही दंगे नहीं हुए, देश भर के अंदर में धर्मांध मुस्लिमों ने इस विषय की रिएक्शन दी। उन्नीस सौ सतासी और उन्नीस सौ अट्ठासी देश भर में वातावरण धर्मांध मुस्लिमों की प्रतिक्रिया के कारण बिगड़ता चला गया। लेकिन फिर भी 12 जनवरी और 13 जनवरी को राम जन्मभूमि न्यास मंडल की बैठक हुई। मित्रों, आज की सारी शौर्य की गाथा में, आज की सारी संघर्ष की गाथा में सारा सिलसिला दोनों तरफ से जुड़ा है। एक प्रत्यक्ष रणांगण के ऊपर में राम भक्त लड़ रहे थे और दूसरी छोर में हम न्यायालय की लड़ाई लड़ रहे थे। आज के इस पुष्प के अंदर में मेरी विनम्र प्रार्थना आप सभी से है कि जरा सारे संघर्ष की इस गाथा में जितने भी तिथियाँ आएगी, तारीख आएगी, उसका सिलसिला समझने की आवश्यकता है। मित्रों, 12 जनवरी और 13 जनवरी को राम जन्मभूमि न्यास मंडल की बैठक हुई और बैठक में निर्णय हुआ कि राम नवमी के पूर्व, मानो 26 मार्च 1988 के पूर्व, वो राम जन्मभूमि हिंदुओं को सौंपे। और उसमें हमने ताकत से कहा कि यदि आप ये नहीं करते तो धर्माचार्यों के नेतृत्व में देश भर के अंदर में हम एक अभियान करेंगे, हम एक कार्यक्रम करेंगे। और मित्रों, इस बैठक के अंदर में कई बातों की चर्चा हुई जिसके अंदर में राम जन्मभूमि है, प्रभु रामचंद्र का जन्मस्थान कैसा है, इसके सबूत भी हमने पेश किए। इसकी प्रतिक्रिया तो आएगी ही। और 8 जुलाई 1988 को बाबरी कृति समिति ने भी एक कार्यक्रम घोषित किया। मित्रों, मैंने पहले ही कहा था कि संघर्ष ये जमीन का ऊपर का भी है। उस वक्त बाबर और मीर बाकी लड़ते थे। देश को आजादी मिलने के बाद भी मीर बा-, बाकी और बाबर की औलाद और औरंगजेब की औलाद तो थी ही ना। तो बाबरी कृति समिति ने कार्यक्रम दिया 12 अगस्त मिनी मार्च निकालेंगे अयोध्या के ऊपर में और 14 अगस्त को लॉन्ग मार्च निकालेंगे। और बाबरी मस्जिद कृति समिति ने जो डिक्लेयर किया, उससे सारे हिंदुस्तान में एक संताप की लाट आई। लोग क्रोधित हुए, क्योंकि बाबरी, बाबरी कृति समिति ने कहा कि ये लॉन्ग मार्च और मिनी मार्च के माध्यम से हम अयोध्या में जाकर नमाज पढ़ेंगे। मित्रों, गांव-गांव में बजरंगी इकट्ठा है और गांव-गांव में बजरंगों की शाखा खुलने लगी। इस वातावरण में 29 जुलाई को राजीव गांधी को पत्र लिखा, शहाबुद्दीन को आप कई बार मिलते हैं, एक बार कांग्रेस सरकार के हित में तो सोचो, जरा इधर की भी आवाज सुनो। राजीव गांधी को खत में लिखा गया, सोमनाथ की जो पूर्व स्थापना हुई उसको जरा याद करो। उस पत्र के अंदर कहा गया कि ये जो मस्जिद ढांचा को लेकर जो बात मुस्लिम बंधु कहते हैं, उसके संबंध में कुरान के कुछ दाखिले दिए गए, कुछ सबूत दिए गए कि मस्जिद में जो नमाज की जाती वो आक्रांताओं से मिले हुए जमीन के ऊपर में नहीं की जाती। इस प्रकार के कुरान के कई दाखिले दिए गए। मुसलमानों ने जो भड़काऊ भाषण किए उसके सभी सबूत राजीव गांधी को सौंपे गए। हजरत बाल का भी इसमें में सबूत दिया गया। राम जन्मभूमि का संघर्ष का इतिहास कैसा था, इसके सबूत पेश किए गए। लेकिन राजीव गांधी तो 400 के ऊपर संसदों के साथ पांचवी सत्ता में बैठे थे, लेकिन उन्हें अल्पसंख्यकों की भावनाओं की चिंता थी। लेकिन इस पत्र के ऊपर कोई सकारात्मक प्रतिक्रिया नहीं आई। मित्रों, 30 जुलाई बूटा सिंह ने सीएम तिवारी को बुलाया, सैयद शहाबुद्दीन को बुलाया, सुलेमान सैद को बुलाया, उनके साथ चर्चा की। तब तक देश के अंदर में वातावरण इतना गजब बन चुका था, उनको आग्रह किया गया कि यदि आप मिनी मार्च निकालोगे तो उत्तर प्रदेश के अंदर में आपका भी रहना मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि गांव-गांव में बजरंगियों ने ऐसी तैयारी की थी और आह्वान दिया था कि आप एक बार अयोध्या की ओर जरा चल के तो देखिए, आपका जवाब करेक्ट मिल जाएगा। और फिर बूटा सिंह जी ने 30 जुलाई को चर्चा करने के बाद मिनी मार्च पीछे लिया गया। मित्रों, संगठन शक्ति में इतनी ताकत होती है, यदि आपका संकल्प पवित्र हो, तेजपूर्ण हो, तेजस्वी हो, तो उसकी दखल बूटा सिंह को लेनी ही पड़ी। मिनीमार्च तो पीछे आ गया। अब एक सितंबर को बूटा सिंह का निमंत्रण आया। नारायण दत्त तिवारी उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री थे। निमंत्रण आने के बाद उन्हें कहा गया कि राम जन्मभूमि अपील नहीं होने देंगे। मित्रों, हिंदू अपनी शक्ति के साथ जवाब देगा, ऐसा उनको करारा जवाब मिला। उन्नीस सौ उनसठ तक वक्फ बोर्ड में मस्जिद पर कुछ नहीं किया, उनके रिकॉर्ड में मस्जिद का उल्लेख नहीं है। इस प्रकार का जिक्र बूटा सिंह जी के सामने किया गया। उन्नीस सौ इकसठ में वादी करके उन्होंने पहली बार पहल की, ऐसा भी उल्लेख कहा गया। उन्नीस सौ इकसठ तक आप कहां थे? तब तो आप, आप प्रतिवादी नहीं थे, तब तो आपने इसमें कभी एंट्री नहीं की थी। उन्नीस सौ इकसठ में आपने एंट्री की थी और 26-27 साल ये दावा कोर्ट में आया ही नहीं था। ये सारे स्थिति के अंदर में मित्रों, शिया मुसलमानों ने अपना हक छोड़ने का निर्णय किया और उन्होंने बताया कि 6 किलोमीटर अंतर के बाद मस्जिद का निर्माण किया जाए, लेकिन जो राम जन्मभूमि की भूमि ये हिंदुओं को सौंपा जाए। लेकिन सुन्नी सुनते कहां पे? सुन्नी लोगों ने, धर्मांध मुसलमान सुन्नी फकीरों ने बोलना शुरू कर दिया कि यदि ये जमीन राम जन्मभूमि को न्यास को वापस दी जाती है तो मुस्लिम धर्म डूब जाएगा, मुस्लिम खतरे में आ जाएगा। सिया की ये बात सुन्नी ने नहीं मानी। और उसी समय में भारतीय पुरातत्व विभाग के महानिदेशक केपी सुंदरराजन इनके साथ चर्चा हुई, उनको भी सबूत पेश किए गए और सारे सबूत देखने के बाद भारतीय पुरातत्व विभाग के महानिदेशक केपी सुंदरराजन जी ने भी यह कहा, यस, यहां पे मंदिर था। सारी बातों की चर्चा बूटा सिंह के बात से की, लेकिन बूटा सिंह जी तो पूरे के पूरे मुस्लिम धर्मांध नेताओं के बीच में फंस चुके थे। ये सारी बातें बूटा सिंह जी को रखने के बाद बूटा सिंह जी ने कहा न्यास के लोगों को कि आप मुसलमानों के साथ चर्चा कीजिए।
मित्रों, किसके साथ चर्चा करनी है? जो लोग राम जन्मभूमि के मंदिर को मस्जिद मान रहे थे, उसके लिए दंगा फसाद कर रहे थे, बूटा सिंह कहते उसके साथ चर्चा करो। न्यास ने कहा यह नहीं हो सकता। और बाबरी मस्जिद कृति समिति ने ऐलान कर दिया कि वो 14 अक्टूबर को लॉन्ग मार्च करके अयोध्या में नमाज पढ़ेंगे। बूटा सिंह की पहली चर्चा के साथ में मिनी मार्च तो रुक गया था, लेकिन अब लॉन्ग मार्च की चर्चा करनी शुरू हो गई और उन्होंने कहा 14 अक्टूबर को नमाज पढ़ेंगे। मित्रों, 8 अक्टूबर को बजरंग दल में उत्तर प्रदेश की सारी शिक्षण संस्थाओं को बंद करने का आह्वान किया। इतना ही नहीं तो 14 अक्टूबर को न्यास ने घोषित किया कि यूपी बंद रहेगा। और मित्रों, ये तो बजरंगियों की आवाज थी, ये राम भक्तों की आवाज थी, क्योंकि खुलकर सामने आने की आवश्यकता थी। यदि सामने से आक्रमण आ रहा है तो उतनी ही ताकत से आक्रमण करने की मनीषा थी, संकल्प था और ताकत भी थी। और इसलिए बजरंगियों ने डिक्लेयर किया कि यदि आप लॉन्ग मार्च लेकर अयोध्या के मैदान में आकर नमाज पढ़ने का प्रयास करेंगे तो दिल्ली के जामा मस्जिद में हम भी हनुमान चालीसा पढ़ेंगे। परिणाम क्या हुआ? परिणाम यह हुआ कि 13 अक्टूबर को रात को खासदार सैयद शहाबुद्दीन ने लॉन्ग मार्च पीछे ले लिया। कोई उपकार नहीं किए, क्योंकि उन्हें समझ में आ चुका था कि गांव-गांव में राम भक्त हिंदू जाग चुका है, गांव-गांव के बजरंगी पूरी क्षमता से मैदान में उतर रहे हैं। और दिल्ली के बजरंगियों ने जब यह कह डाला कि जरा एक बार अयोध्या की ओर कदम तो बढ़ा के देखो, हम जामा मस्जिद में हनुमान चालीसा पढ़ेंगे, तो लॉन्ग मार्च पीछे लेना पड़ेगा। इसी समय में मित्रों, यह जो विषय था यह तो अंतरराष्ट्रीय बन चुका था, क्योंकि राम केवल देश के तो नहीं है, सारे विश्व के वायुमंडल में उनके बारे में श्रद्धा है। और मित्रों, दिसंबर 88 में अंतरराष्ट्रीय रामायण सम्मेलन हुआ। क्या आप सोच सकते हैं, कम्युनिस्ट जहाँ राज कर रहे हैं वहाँ से लोग आए, जहाँ भांडवलशाही थी वहाँ से लोग आए, इस्लाम जहाँ पे प्रभावित था उस देश से लोग आए, बौद्ध देश से लोग आए, श्रीलंका से आए, थाईलैंड से आए, ब्रह्मदेश से आए, कंपुचिया से आए, लाओस से आए, मलेशिया से आए, और कई देश ऐसे हैं जहाँ तो प्रभु रामचंद्र की जीवनी पर कथाएँ चलती है, उनके बारे में श्रद्धा है। ऐसे मॉरिशस, यहाँ से लोग आए, त्रिनिदाद से, त्रिनिदाद से लोग आए, फिजी से लोग आए, सुरीनाम से लोग आए। मित्रों, यह एक अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन ने केवल हिंदुस्तान में नहीं तो सारे विश्व के पटल के ऊपर में अयोध्या धाम की और राम जन्मभूमि की चर्चा शुरू हुई। शिया ने भी इस विषय में फिर से आह्वान किया, लेकिन सुन्नी नहीं माने। फिर आया मित्रों उन्नीस सौ नब्बे, कथा शौर्य की, कथा धैर्य की, कथा अयोध्या धाम की, इस सफर में उन्नीस सौ उन्नबे में इतिहास रचा है। ये साल, ये सारी संघर्ष गाथा का एक स्वर्ण काल रहा है। मित्रों, 30 और 31 जनवरी प्रयागराज के त्रिवेणी संगम पे तृतीय धर्म संसद हुई। एक फरवरी को संत सम्मेलन हुआ। श्रद्धेय देवरहा बाबा के साथ एक लाख से ज्यादा साधु, संन्यासी, संत, महंत और भक्त इकट्ठा आए थे। और उसके बाद निर्णय हुआ 26 मार्च रामनवमी। यदि 26 मार्च तक यह जन्मभूमि हमें आप सौंपते नहीं है तो एक क्रांतिकारी घोषणा हुई। इस इतिहास में यदि कुछ तिथियों का उल्लेख करना चाहिए तो मित्रों यह उल्लेख है कि 9 नवंबर उन्नीस सौ नब्बे को प्रभु रामचंद्र के अयोध्या के भूमि पे, इस राम जन्मभूमि पे हम शिलान्यास करेंगे। शंखनाद हुआ। मित्रों, 30 सितंबर को शारदीय नवरात्र के प्रथम दिन हर गाँव में शिला पूजन का प्रारंभ हुआ। मित्रों, मैं इसके पहले भी एपिसोड में कहा हूँ कि संघर्ष की जो गाथा, जो प्रत्यक्ष संघर्ष के कई मुद्दों से जैसी जुड़ी है, वैसी जो 22 जनवरी को हम भव्य राम मंदिर के अंदर में राम लला का आगमन देख रहे हैं, इसके पीछे जैसी प्रत्यक्ष तलवार रणांगण का युद्ध का इतिहास, इसका अभ्यास करना चाहिए, वैसे कई योजनाओं को किस प्रकार से कार्यान्वित किया गया, इसका भी अभ्यास होने की आवश्यकता है। मित्रों, राम शिला पूजन तो इसी प्रकार का एक अभियान है। ये 30 सितंबर को शारदीय नवरात्र को प्रथम दिन हरगांव में जो शिला पूजन हुआ, वो शिला पूजन बहुत ही देव दुर्लभ शिला पूजन था। और उसी समय वही कालखंड में विश्व के सबसे बड़े स्वयंसेवी संगठन राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के प्रथम सरसंघ चालक, जिन्होंने राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की नींव रखी, बीज बोया, उनका जन्म शताब्दी महोत्सव चल रहा था। मित्रों, शिवाजी पार्क पे राम जन्मभूमि के इस विवाद के ऊपर में श्रद्धेय अटल बिहारी वाजपेयी जी ने एक शंखनाद करते हुए कहा कि विवाद का विषय है ही नहीं, ये तो श्रद्धा का विषय है और ये राम जन्मभूमि हिंदुओं को सौंपना चाहिए, यही एकमात्र इलाज है और कोई इलाज नहीं। मित्रों, अटल बिहारी वाजपेयी जी के शिवाजी पार्क से जो गूंज उठी, उसने सारे हिंदुस्तान के राज्य सत्ता को हिला के रख दिया। सारे पत्रकारों को सामने भविष्य दिखने लगा कि श्रद्धेय अटल बिहारी वाजपेयी यदि शिवाजी पार्क के राम भक्तों के सामने एक गूंज उठाते हैं तो भविष्य किस ओर चल रहा है। और फिर 27-28 मई को हरिद्वार में 11 प्रांतों संतों की बैठक हुई। मित्रों, 11 प्रांतों के बैठक में बड़ी प्रमाण में संतों की उपस्थिति थी। 9 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को शिलान्यास, सितंबर में शिला पूजन, पूजन को मोहर लगाया गया। और जून 1990 एक हल्का सा छोटा सा संकेत कुछ मुसलमान लोगों के तरफ से आया। राष्ट्रवादी मुस्लिम मंच के अब्दुल हकीम का पत्र आया। उन्होंने कहा कि ये, ये जमीन, ये राम जन्मभूमि, ये हिंदुओं को सौंपनी चाहिए और 1 करोड़ मुस्लिम बंधुओं का मैं स्वाक्षरी लेकर एक पत्र प्रधानमंत्री को देने जा रहा हूं। मित्रों, उन्नीस सौ चौरासी से उन्नीस सौ उन्नबे तक यह विषय देश का एजेंडा बन चुका था। 8 जून भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय कार्यकारी की बैठक हुई। उधर कांग्रेस पूरी ताकत के साथ में मुल्ला मौलवियों के साथ खड़ी थी, क्योंकि अल्पसंख्यकों का तुष्टिकरण चल रहा था। भारतीय जनता पार्टी पहले से सांस्कृतिक राष्ट्रवाद पे विश्वास करने वाली पॉलिटिकल पार्टी है। और इस कार्यकारिणी में, 8 जून के कार्यकारिणी में एक लंबा ठहराव हुआ और जिसके अंदर में हमने स्पष्ट रूप से घोषित किया राम जन्मभूमि का आंदोलन ये राष्ट्रीय अस्मिता का आंदोलन है और भारतीय जनता पार्टी धर्माचार्यों के मार्गदर्शन के अंदर में राम जन्मभूमि के आंदोलन में सहभाग देगी। न्याय के दरबार में एक ऐतिहासिक पहल भी हुई। मित्रों, इस लड़ाई का और एक जो एंगल है वो जुडिशियल एंगल है, न्यायिक एंगल है। इसका भी अभ्यास होने की आवश्यकता है। नए, नए पीढ़ी ने इसका भी अभ्यास करना चाहिए। एक जुलाई उन्नीस सौ नब्बे को देवकीनंदन अग्रवाल जी की याचिका आई। याचिका इतनी अर्थपूर्ण और इतनी सटीक थी। याचिका में कहा गया, रामलला की ओर से याचिका डाली गई। न्यायालय में स्वयं रामलला की ओर से याचिका डाली गई। कानून के तहत रामलला ये एक निधिग्राह्य व्यक्ति है, ऐसा कहा गया। और जूरिडिक पर्सन के रहते यहां पे ढांचा गिराकर मंदिर निर्माण में प्रतिवादी के ओर से दिक्कतें नहीं आनी चाहिए, ऐसा ही अर्जी के अंदर कहा गया। और दूसरी अर्जी डाली गई, रामलला को नेक्स्ट फ्रेंड, करीबी दोस्त मित्र की आवश्यकता है, वो उसे तुरंत दिया जाए। एक सुयोग्य मित्र की नियुक्ति न्यायालय ने करनी चाहिए। और सेम डे उसी समय देवकी नंदन जी को खुद को फ्रेंड करके घोषित किया गया। मित्रों, उसी समय में उत्तर प्रदेश सरकार ने कहा कि चार पांच जितने भी सभी प्रकरण चल रहे हैं वो इकट्ठा किया जाए। और दूसरी तरफ अयोध्या में तेरह और चौदह जुलाई को छह हजार बजरंगी इकट्ठा है। शक्ति और दीक्षा का समारंभ हुआ। मित्रों, समय का वर्णन है कि कई नैसर्गिक आपत्तियां उस वक्त आ रही थी, बाढ़ आ गया था, बारिश हो रही थी, तूफान आ रहा था, लेकिन उसके बावजूद भी छह हजार बजरंगिया अयोध्या में उन्होंने स्वयं को संपूर्ण समर्पण की दीक्षा ली। और इधर यूपी सरकार ने प्रयागराज न्यायालय में लखनऊ के खंडपीठ में और एक याचिका डाली। क्या डाला? उन्होंने कहा कि शिलान्यास सही नहीं है, नहीं होनी चाहिए। मित्रों, चौदह अगस्त को इसका रिजल्ट आया और उसने कहा कि यह स्थिति यथास्थिति कायम रहनी चाहिए। यह इंटरनल ऑर्डर आई जिसको अंतरिम आदेश कहा जाता।
मित्रों, सरकार केवल इधर से ही लड़ाई नहीं कर रही थी, सरकार कुछ कूट नीति के प्रयोग भी कर रही थी। और दुर्दैव से हिंदुस्तान के इतिहास के अंदर में कुछ हिंदुओं ने ऐसे भी कुछ काम किए जो शर्मनाक थे। कुछ लोग ऐसे लोगों के भूल में आ गए और ऐसा ही हुआ। मित्रों, द्वारिका के जगतगुरु शंकराचार्य स्वामी स्वरूपानंद जी इस भूल में आ गए और उन्होंने कह दिया कि शिलान्यास का मुहूर्त सही नहीं है। जैसे आप अभी 22 जनवरी के विषय को लेकर कई लोग सोशल मीडिया पे ऐसी बातें कर रहे हैं कि मुहूर्त सही नहीं है। यह प्रयोग उस वक्त भी किया गया था। और फिर उसके बाद काशी के विद्वान परिषद ने कहा कि दक्षिणायन में शिलान्यास को कोई दिक्कत नहीं है। और इतना ही नहीं कहा, 9 नवंबर उन्नबे सुबह दस बजकर बारह मिनट यह भूमि उत्खनन के लिए सर्वोच्च तिथि है और 10 नवंबर दोपहर एक बजकर तैंतीस मिनट से एक बजकर अड़तीस मिनट तक शिलान्यास की भी योजना करनी चाहिए, क्योंकि ये उसके लिए अप्रतिम मुहूर्त है। मित्रों, मैंने इसके पहले ही कहा कि ये गूंज केवल भारत में नहीं थी। 26 और 27 अगस्त को लंदन में मिलन बोल्ड में विराट हिंदू सम्मेलन हुआ, मिल्टन बोल्ड। और आप सोच नहीं सकते मित्रों, 150 देशों से 80,000 हिंदू इकट्ठा आया और 80,000 हिंदुओं के साथ 123 देशों के लोगों ने प्रस्ताव पारित किया कि राम जन्मभूमि के जगह शिलान्यास होने चाहिए। और आप सोच सकते हैं, उसका उद्घाटन ब्रिटिश सांसदों ने किया। माननीय देवरस जी का शुभ संदेश आया, मार्गारेट थैचर जो प्रधानमंत्री थी उनका शुभ संदेश आया, रानी एलिजाबेथ का उस, उसको शुभ संदेश आया, और स्वामी चिन्मयानंद जी महाराज, राजमाता विजयराजे शिंदे, भारत के उच्चायुक्त महाराज कृष्णदास जी, वो स्वयं उपस्थित थे। और हम सभी को गौरवान्वित महसूस होता है कि इस लंदन के राम भक्तों के अधिवेशन में हमारी नितांत श्रद्धा रहने वाली गान कोकिला, जिनके गले में स्वयं सरस्वती विराजमान थी, ऐसे लता जी ने गाना गाया, और वो भी कौन सा? हिंदू जगे विश्व जगे। उस सम्मेलन में हेडगेवार जी का तैल चित्र भी लगाया गया, सुदर्शन जी, मुरारी बापू, इनके भाषण हुए। और, और मित्रों, लंदन से निकली रामशिला, वहाँ से रामशिला निकली और फिर दूसरी तरफ 22 सितंबर को दोपहर को 2 बजे बोट क्लब के ऊपर में। मित्रों, यह भी एक बहुत ही सफर का अलग सा दिन है। 22 सितंबर के 5 दिन पहले 17 तारीख से पूरे दिल्ली के अंदर में गली गलियों में एक इंद्रप्रस्थ धर्म यात्रा शुरू हो गई थी। मैंने इसके पहले भी कहा है कि कथा शौर्य की, कथा धैर्य की, कथा अयोध्या धाम की, इस सारे सिलसिले में यात्राओं का एक स्वतंत्र परिणाम है, अभ्यास होने की आवश्यकता है। मित्रों, इस इंद्रप्रस्थ धर्म यात्रा में 1850 साधु संत आए। दिल्ली में 20 से 25 किलोमीटर पैदल चले साधु संत, और उसका परिणाम 3000 संत और 2.5 लाख राम भक्त 22 सितंबर को बोट क्लब में इकट्ठा है। एक विराट जन समुदाय था और अध्यक्ष कौन थे? स्वामी वामदेव। विश्व हिंदू परिषद के राष्ट्रीय महामंत्री अशोक जी सिंघल उपस्थित थे, उमा भारती जी उपस्थित थे, नृत्य गोपाल दास जी उपस्थित थे। मित्रों, इस सम्मेलन में 90 दिन गोरक्षा के लिए जिन्होंने अनशन किया था, ऐसे 100 साल के उम्र के संत प्रभुदत्त जी ब्रह्मचारी जो उपस्थित थे और जिनके नेतृत्व में संघर्ष चल रहा था, वो 90 साल के महंत अवैद्यनाथ उपस्थित थे। मित्रों, जैसी 30 सितंबर की तारीख करीब आती चली जा रही थी, देश में एक जबरदस्त माहौल बनता चला जा रहा था और इसके तहत 27 अक्टूबर को बूटा सिंह, तिवारी जी, अवैद्यनाथ, नृत्य गोपाल दास जी, दाऊदया जी खन्ना, अशोक जी सिंघल, इनकी लखनऊ में चर्चा प्रारंभ हुई। माहौल तो ऐसा हो चुका था कि बूटा सिंह को समझ में आ गया था कि इसको समझने की आवश्यकता है और 30 सितंबर से पुलिस का संरक्षण हमें मिलना चाहिए। देश भर में चलने वाले शिला पूजन के ऊपर में पुलिस का संरक्षण चाहिए, नहीं तो माहौल बिगड़ सकता है और उसके लिए आप जिम्मेदार रहोगे।
सरकार को यह मानना पड़ा और सरकार ने सारे पुलिस विभाग को बताया कि सारे शिला पूजन देश भर के अंदर में जो होगा उसे संरक्षण दिया जाए। लेकिन कांग्रेस, कांग्रेस कहती रही गर्भगृहों के ऊपर का अधिकार छोड़ना चाहिए और शिलान्यास कहीं और करना चाहिए। पर बूटा सिंह भी तो आस्तीन का सांप निकला। बूटा सिंह ने ऊपर जाके बता दिया कि वीएचपी के लोग मान गए हैं, यह तो बहुत बड़ा धोखा था। लेकिन हिंदुस्तान में ये जो शौर्य का इतिहास था, ये संघर्ष का इतिहास था, विष्णुदास बाबा से लेकर तो महंत अवैद्यनाथ तक हमने कई बार इस चीज का अभ्यास किया था और अनुभव लिया था। इससे हम भूले नहीं थे। इसलिए फिर से शिला पूजन का काम शुरू हुआ और पहला शिला पूजन हुआ देवप्रयाग में। मित्रों, देवप्रयाग का भूमि पूजन, ये शिला पूजन, यह एक शिला नहीं आई मित्रों, दो शिलाएँ आई। एक आई बद्रीनाथ धाम से नारायण शिला से बनी हुई पूजा आई और शिला आई, और दूसरी हरिद्वार से जिसके ऊपर श्री राम अंकित किया गया था। मित्रों, हम सभी के श्रद्धेय राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के प्रचारक और जिन्होंने हिंदुस्तान के मजदूरों के अंदर में प्रखर राष्ट्रवाद की जान फूकी, ऐसे हमारे दत्तोपंत ठेंगड़ी जी के हाथ से इसका पूजन हुआ। अलकनंदा के नदी में स्नान कर कर दत्तोपंत ठेंगड़ी जी ने इसका पूजन किया और 30 सितंबर से देश भर के अंदर में शिला पूजन का माहौल शुरू हुआ। गांव गांव, डगर डगर, शहर शहर, गली गली, मोहल्ले मोहल्ले के अंदर में, देश के गांव गांव गली गली की तो बात आज मैं डिटेल में नहीं करूंगा, लेकिन मेरे महाराष्ट्र में पुणे, पंढरपुर, सोलापुर, कोल्हापुर, संभाजीनगर, आळंदी, पहले ही दिन शिला पूजन हुआ। और नासिक प्रभु रामचंद्र के पुण्य पावन परिस्पर्श से पुनीत नासिक के नगरी में तो पूरे शहर में शिला पूजन चला। मित्रों, विदर्भ और बंबई छोड़कर एक केवल फिगर मैं आपको कम्युनिकेट करता हूं। शहरी भाग में पूजन हुआ 2632 जगह और ग्रामीण में पूजन हुआ 19,195 जगह। टोटल मुंबई और विदर्भ छोड़कर पूजन हुआ 21,827। मित्रों, मैं एक बात बता दूं, जब ये शिला पूजन चल रहा था तो मैं चंद्रपुर गढ़चिरौली में भारतीय जनता पार्टी का नहीं, अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद का पूर्णकालिक काम कर रहा था। अहेरी, आलापल्ली, मुलचेरा, सुंदरनगर, भवानीपुर, देंदा, देशलीबेटा, कम्मनचेरू, एटापल्ली, ये सारे आदिवासी विभाग के अंदर में शिला पूजन को जो प्रतिसाद मिला है वो मैंने स्वयं अनुभव किया है। महाराष्ट्र के दूर दराज कोने में आदिवासी एरिया में भी प्रभु रामचंद्र की शिला पूजन का जो इतिहास है वो दैदीप्यमान इतिहास है। मेरे छोटे से तबके के आदिवासी भाग का आदिवासी संपूर्ण श्रद्धा से आकर शिला पूजन कर रहा था और वो देख रहा था कि मैं जिसकी पूजा कर रहा हूं ये राम मंदिर के निर्माण के लिए जा रहा है। मित्रों, केवल महाराष्ट्र में नहीं, पश्चिम बंगाल, केरल, ऐसे प्रांतों से भी जो राम शिला पूजन का अभियान चला अभूतपूर्व था। विश्व हिंदू परिषद ने कहा था हर शिला पूजन के पीछे केवल सवा रुपया दो। मित्रों, मैं आपको बता दूं कि आठ करोड़ तीस लाख चौहत्तर हजार नौ से पंचात्तर रुपए इसके माध्यम से जुड़े। विश्व हिंदू परिषद एक ट्रांसपेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है, उस, उन्होंने उसका विशिष्ट प्रकार से अभ्यास करके योजना बनाई। देश भर में शिला पूजन का वातावरण था, देश भर में। और सरकार की तरफ से पहले कहा गया था कि सारे कार्यक्रम को सुरक्षा देंगे, लेकिन, लेकिन जो सरकार केंद्र में बैठी थी और उत्तर प्रदेश में बैठी थी वो तो अल्पसंख्यकों की तुष्टिकरण कर रही थी, उनका लांगुल चालन कर रही थी। उनके समझ में आया ये तो देश का हिंदू उठ रहा है, जाग रहा है, राम भक्त खुलकर मैदान में आ रहे हैं। और फिर 13 अक्टूबर उन्नीस सौ उन्नबे को सरकार ने विशेष अधिवेशन बुलाया। मित्रों, विशेष अधिवेशन बुलाने का प्रयोजन, ये अधिवेशन ने सरकार ने कहा कि हमने जो इसके पहले आदेश दिया था इसको हम वापस ले रहे हैं, हम सहयोग नहीं देंगे। लेकिन भारतीय जनता पार्टी के जितने भी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है उन्होंने इस विषय को लेकर खुलकर आवाज उठाई। ये क्या था? ये तो मुस्लिम के तुष्टिकरणों का परिणाम था। मित्रों, इसी समय में माजी न्यायमूर्ति विट्ठल महादेव तारकुंडे ने एक याचिका दाखिल की सुप्रीम कोर्ट में, और उसके अंदर उसने कहा कि शिला पूजन के कार्यक्रम को बंदी लानी चाहिए।
17 अक्टूबर को बूटा सिंह ने फिर मीटिंग बुलाई। चर्चा के तीन राउंड हुए। इस सारे चर्चा में बूटा सिंह कह रहे थे कि शिला पूजन तो चल रहा है, लेकिन शिलान्यास की जगह जगह बदलो। शिलान्यास की जगह विवादास्पद है, कम से कम उसकी जगह बदलो। बहुत प्रयास किया, लेकिन बड़ी स्पष्टता से हमारे धर्माचार्यों ने और न्यास के समिति ने बजा, बताया कि यह हमें मंजूर नहीं है। कहां तक प्रयास किया? शीला दीक्षित जी को बीच में लाने का प्रयास किया। उन्होंने धर्माचार्य को आकर कहा, उन्होंने न्यास के समिति को आकर कहा कि कम से कम जगह बदलो। लेकिन हमारे सभी संत दृढ़ संकल्प थे। शीला दीक्षित जी को कहा कि आप ही बूटा सिंह को समझाइए, आप ही राजीव गांधी को समझाइए कि वो राम जन्मभूमि है। यदि आप हमको समझाने आ रहे हो तो आप जरा उनको भी समझाइए। और 18 और 19 अक्टूबर को श्री राम जन्मभूमि मुक्ति यज्ञ की एक अचानक बैठक तय हुई। वो बैठक के बाद में 19 अक्टूबर को महंत अवैद्यनाथ इन्होंने एक पत्रकार परिषद को संबोधित किया। यह पत्र परिषद हुई उन्नीस सौ, अ, उन्नीस अक्टूबर को, और 19 अक्टूबर की इस पत्रकार परिषद में फिर से शंखनाद किया गया। अवैद्यनाथ जी ने कहा कि जो तिथि तय है और जो घोषित है, और जो जगह तय है और जो घोषित है, वहीं शिलान्यास होगा। 27 अक्टूबर को उच्च न्यायालय ने याचिका जो थी तारकुंडे की, उसे खारिज कर दिया और उसमें बताया कि धार्मिक उत्सव करना यह सभी का मूलभूत अधिकार है। अब मित्रों, अब तिथि आ गई 9 और 10 नवंबर को देश में क्या होगा? सारा देश, मैंने इसके पहले भी कहा कि शिला पूजन के माध्यम से जाग चुका था। सारे देश के एजेंडा के ऊपर में राम जन्मभूमि अयोध्या धाम की चर्चा थी। 9 और 10 नवंबर मित्रों, ये तिथि सारे देश की केंद्र बिंदु बन चुकी थी। 2 नवंबर को शिलान्यास की जगह निश्चित करने के लिए काशी के विद्वान पंडित अयोध्या में आके पहुंच गए। सारी न्यूज में दिखना शुरू हुआ, सारे अखबारों में छापना शुरू हो गया, सारे लोगों में चर्चा शुरू हो गई कि काशी के पंडित आप पहुंचे हैं अयोध्या के अंदर में और वो तय करने जा रहे हैं कि वो कौन सा स्पेसिफिक जगह है कि जहां हमको शिलान्यास करनी है।
मित्रों, नियोजित राम मंदिर के आर्किटेक्ट जो थे चंद्रकांत सोनपुरा, उन्हें भी बुलाया गया। सर्वानुमत से वादग्रस्त ढांचे से एक फीट पूर्व और वहाँ से साढ़े सत्रह फीट दक्षिण की ओर जगह की निश्चिती की गई और आठ फीट का चतुर्भुज बनाकर, मैं फिर से दोहराता हूँ, आठ फुट का चतुर्भुज बनाकर उसके अंदर में एक झंडा गाड़ दिया गया। मित्रों, पाँच नवंबर से अब शिलाएँ अयोध्या में आने की शुरुआत हो चुकी थी। मैंने इसके पहले भी कहा कि लंदन से निकली थी एक शिला, वैसी मेरे गढ़चिरौली ज़िले के आलापल्ली के कोने से भी एक शिला निकल चुकी थी। कश्मीर से शिलाएँ आना शुरू हो गई थी, कन्याकुमार से शिला आना शुरू हो गई थी। पूर्व, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण, मध्य हिंदुस्तान के कोने कोने से अयोध्या के और शिला आने का माहौल बन चुका था। मित्रों, सरकार के समझ में आ रहा था कि बात अब उनके दृष्टि से बिगड़ रही है और हिंदुओं के दृष्टि से बन रही है। और फिर प्रधानमंत्री राजीव गांधी और नारायण दत्त तिवारी और बूटा सिंह जी ने देवरहा बाबा को प्रार्थना की और कहा कि भाई शिलान्यास की जगह बदलो। लेकिन सारा अभियान तो देवरहा बाबा के मार्गदर्शन में ही चल रहा था, उनके ही आशीर्वाद से चल रहा था। उन्होंने उनको फटकारा और कहा कि आप चीज़ को समझो, यह राम जन्मभूमि है और वही शिलान्यास हो रहा है। उन्होंने बूटा सिंह को, प्रधानमंत्री जी को और नारायण दत्त तिवारी को फटकार लगाया। मित्रों, उसके बाद में उन्होंने समिति को तो धमकी दी कि नियोजित जगह का जो वादग्रस्त निर्णय है वो मेरे खीसे में है। अच्छों की धमकी हमने नहीं सुनी। बूटा सिंह तो तुष्टिकरण में लुप्त हो चुका था। मित्रों, अभी तक तो शिलाएँ आ गई थी, अभी अयोध्या के रणांगण के अंदर में राम भक्तों के आने का सिलसिला शुरू हो गया था। अब ऐसे माहौल में फिर न्यायालय की अलग लड़ाई शुरू हो गई। उत्तर प्रदेश सरकार ने एक रिट पिटीशन दाखिल की, शिलान्यास की जगह यह विवादास्पद जगह है, यहाँ शिलान्यास नहीं होना चाहिए, शिलान्यास पे रोक लगाओ। मित्रों, सात नवंबर को देश के न्यायालय की ओर सारा देश देख रहा था। मैं आपको बता दूँ कि सात नवंबर में लोग अयोध्या की ओर तो देख ही रहे थे, लेकिन न्यायालय की ओर देख रहे थे, अब न्यायालय क्या कहेगा। और दूसरी जगह अयोध्या के अंदर में बलिदानी जत्थे तैयार होना शुरू हो गए थे।
होड़ लग चुकी थी कि रक्षण के लिए पहले हमारा जत्था जाएगा। देश भर से बजरंगी आए थे। हर बजरंगी यह कह रहा था कि मैं पहले प्लाटून में जाऊँगा, मैं पहले टीम में जाऊँगा। यह वातावरण अयोध्या में सारा बन गया, सारा देश देख रहा था। सरकार ने तो सुरक्षा रक्षकों की टुकड़ियाँ भेजना शुरू कर दी थी। बड़ी संख्या में टुकड़ियाँ आ चुकी थी। आठ नवंबर का दिन अयोध्या के लिए और पूरे देश के लिए एक तनावपूर्ण दिन था। मित्रों, आप आपके सामने चित्र खड़ा कीजिए और मेरी आपसे विनम्र प्रार्थना है, उस समय के अखबार देख लीजिए, उस समय के टीवी के न्यूज़ देख लीजिए। सारे ढांचे को घेर लिया था सभी लोगों ने, सुरक्षा जवानों ने। और मित्रों, एक बात बताऊँ, सरकार के आदेश पर तो पुलिस तैनात हो चुकी थी, लेकिन पुलिस का दिल भी ये कह रहा था, बड़ी नम आँखों में सारे पुलिस थे। वो कह रहे थे कि सरकार का आदेश है इसलिए तो आ गए, लेकिन हम राम जन्मभूमि के साथ जुड़े हैं। उनका चेहरा ये बता रहा था। और यह वातावरण में 8 नवंबर की तारीख देश के लिए बड़े तनावपूर्ण तारीख थी। ऐसे स्थिति को नापते हुए स्थानिक प्रशासन ने यूपी सरकार को बता दिया। सरकार को यह बताया कि दस हज़ार बलिदानी जत्थे अयोध्या के भूमि पे आ चुके हैं और ये लोग मानेंगे ऐसा हमें लगता नहीं है। और स्थिति केवल अयोध्या में नहीं बिगड़ेगी, स्थिति बिगड़ेगी उत्तर प्रदेश में, स्थिति बिगड़ेगी सारे देश के अंदर में। स्थानिक प्रशासन ने यह सरकार को बता दिया। मित्रों, सरकार हिल गई और फिर अचानक मुख्यमंत्री नारायण दत्त तिवारी जी ने महंत अवैद्यनाथ जी को कहा कि हमें आपसे बात करनी है। 40 मिनट के अंदर में हवाई जहाज़ भेजा गया महंत अवैद्यनाथ जी को मिलने के लिए। गोरखपुर के जिलाधिकारी उनके साथ में थे। सीएम ने कहा अवैद्यनाथ जी को कि महंत जी, ये जगह विवादास्पद है, आप इसे हटाइए, आप कहीं और जगह कर लीजिए। अवैद्यनाथ जी ने कहा, ये जगह मैंने नहीं थी कि ये, ये तो प्रभु रामचंद्र की इच्छा से तय हुई है, ये तो राम लला का जन्म का मंदिर है, ये जगह सबने मिलकर तय की है। अब इसके अंदर परिवर्तन होना ये नामुमकिन है, असंभव है।
सीएम ने दिल्ली को फोन लगा के बता दिया, बूटा सिंह को कहा कि मानने के लिए तैयार नहीं है, ये तो राम भक्तों की आवाज है। और फिर दौड़ता भागता बूटा सिंह लखनऊ पहुंचा। बूटा सिंह जी ने अवैद्यनाथ जी को कहा, चुनाव का समय है, माहौल बिगड़ रहा है, भूखंड पांच सौ छियासी के बाहर करो, न्यायालय का अपमान होगा। महंत जी ने कहा कि इसके लिए जिम्मेदार कौन? इसके लिए आप जिम्मेदार हो। अभी तक आप बुखारी को सुनते रहे हो, सैयद शहाबुद्दीन को आपने सुना, इमाम बुखारी को सुना सुना, आपको समय नहीं मिला राम भक्तों को सुनने के लिए। आप चुनाव के ओर देखने की बात कर रहे हैं, सही मायने में चुनाव की ओर तो आप देख रहे हो। आपको अल्पसंख्यकों के मानसिकता की चिंता है, आपको तो अब्दुल बुखारी की चिंता है। बूटा सिंह के समझ में आ गया, अब ये बदलने वाला नहीं है। मित्रों, शक्ति के सामने सरकार कैसी झुकती है, यदि शक्ति खड़ी हुई तो सरकार कैसी झुकती है, इसका एक उदाहरण है। क्या करता बूटा सिंह? बूटा सिंह ने अधिकारियों को बुलाया, कलेक्टर को बुलाया और कहा, जरा नक्शा लेके आओ। और सबके सामने नक्शा रखा और ये कहा, अरे ये तो जगह जो संतों ने न्यास के समिति ने तय की है, ये तो भूखंड पांच सौ छियासी के बाहर है और अब आप शिलान्यास कर सकते हो। आप जिसे भूखंड कह रहे हो ये तो बाहर है। क्यों भैया, अभी तक आपको तो नहीं दिखा था, इतने दिनों से बात चल रही थी ना बूटा सिंह को दिखा, ना नारायण दत्त तिवारी को दिखा, ना राजीव गांधी को दिखा, किसी को नहीं दिखा। अचानक हिंदू शक्ति का जागर और तेज इतना बड़ा हुआ, सरकार हिल गई। तो बूटा सिंह ने कहा नक्शा पे, अरे आपकी तो जगह सही है, और निर्णय हुआ कि आप इस भूखंड पे शिलान्यास कर सकते हो। उन्हें लगा महंत जी तो बड़े खुश हो जाओगे, खुश हो जाएंगे और बड़ी तारीफ करेंगे। महंत जी ने एक वाक्य में दो टूक कहा कि आप जिसको बाकी की जगह विवादास्पद बोल रहे हो ना, वो हमारे प्रभु रामचंद्र की जन्मभूमि है, वो भी विवादास्पद नहीं है। और महंत जी वहां से सीधा उठकर अयोध्या में आए इस खबर को तूफान के जैसा फैला, गांव-गांव, डगर-डगर, सारे देश के अंदर में वातावरण बना। हां, हमने जहां झंडा गाड़ा था वहीं भूमि पूजन हो रहा है, वहीं शिला पूजन हो रहा है। मित्रों, 9 नवंबर 1990 देवोत्थान एकादशी थी। महंत अवैद्यनाथ, पूज्य वामदेव जी महाराज, महंत रामचंद्र दास महाराज, इनके हाथों से उत्खनन किया गया। मित्रों, मैं आपसे प्रार्थना करता हूं कि क्या अयोध्या उस दिन थी। हजारों लाखों लोग रास्ते के ऊपर में राम धुन की आवाज कर रहे थे। सारे देश भर के अंदर में आनंदोत्सव मनाना शुरू हो गया था। और 10 नवंबर उन्नीस सौ नब्बे को कार्तिक शुक्ल 12 शुक्रवार विक्रम संवत 2046 सुबह 9:30 बजे महंत अवैद्यनाथ जी ने इसका पहिया खोदने का काम शुरू किया। मित्रों, और फिर शिलान्यास, हम सभी को गर्व है राम जन्मभूमि मुक्ति यज्ञ समिति के निर्णय के ऊपर में, जैसे वाल्मीकि जी ने रामायण लिखी थी और उन्होंने इतिहास बनाया था। मित्रों, हम जाति की चर्चा कभी करते नहीं, हमारा वो संस्कार नहीं है, लेकिन समाज के अंदर में कुछ बातें प्रतिष्ठापित होने की आवश्यकता है। मित्रों, बिहार से एक दलित समाज के संत कामेश्वर चौपाल जी के हाथ से, ये राम भक्त के हाथ से शिला पूजन हुआ। और उसी समय में मित्रों, हैदराबाद की सत्यवाणी, जिसने ये कहा था जब तक शिलान्यास नहीं होगा मैं बाल नहीं बांधूंगी, उन्होंने इस वक्त आरती की प्रत्यक्ष हाथ में कर्पूर लेकर वो आरती कर रही थी। और इस पुण्य पावन पवित्र आनंदमय वातावरण में परम पूजनीय सरसंघ चालक देवव्रत जी का संदेश पढ़ाया गया। उन्होंने कहा यह राष्ट्रीय गौरव की पुनर्स्थापना है। एक कार्यक्रम में हुए शेषाद्री जी उपस्थित थे। और मित्रों, यह शिलान्यास होने के बाद हिंदुस्तान के हिंदुओं में एक नव चैतन्य जागा, एक विश्वास जागा। यदि हिंदू की तेज तपस्विता यदि हुंकार लेती है तो भविष्य सौ टका हिंदू चेतना का है। मित्रों, 10 नवंबर के शिलान्यास के बाद क्या हुआ? हम कैसे मंदिर तक पहुँचे? कैसे संतों ने निर्णय लिया? कैसे धर्माचार्यों ने निर्णय लिया? शिलान्यास से मंदिर निर्माण की प्रक्रिया में मेरा जो कल का पुष्प है वो संघर्ष का और एक नया दौर है। आज यह सातवां पुष्प आपके चरण में अर्पित करते समय मुझे खुशी हो रही है और आपके माध्यम से अयोध्या धाम के चरण में मैं ये सातवां पुष्प समर्पित करता हूँ और आपको आह्वान करता हूँ, मिलते हैं कल रात को 9 बजे कथा शौर्य की, कथा धैर्य की, कथा अयोध्या धाम की। जय सिया राम।